हे बडीज, ये है Sarphgandha का पौधा जिसे कि Indian snake root भी बोला जाता है। बेसिकली ये snake repellent plant है, यानी कि सांप को भगाता है। इसके आप दुर्गंध बोल लो या सुगंध बोल लो, जो भी इस प्लांट से निकलती है वो सांप को बिल्कुल पसंद नहीं होता है, इसलिए सांप इससे दूर भागते हैं। ये जो आप रेड रेड आप छोटे छोटे देख पा रहे हो, ये बेसिकली इसके दाने हैं, छोटे छोटे इसमें फ्लावर बनते हैं बंचेज में, वही फ्लावर फिर इस तरह के सीड में कन्वर्ट हो जाते हैं। जब ये ब्लैक हो जाते हैं तो उन्हें आप आसानी से लगा सकते हो। अब ऐसे इसे कैसे लगाना है, इसका यूज क्या है, ये सारे चीज़ें डिटेल में मैं बताने वाला हूँ, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करना। तो मैं थोड़ी सी इसकी बेसिक बता देता हूँ। ये जो प्लांट है वो आपको पहले ये महंगे मिलते थे, मैंने भी छोटे जो प्लांट है वो हंड्रेड रुपीज़ में लेकर लाया था, लेकिन ये अब आपको सस्ते मिल जाएंगे। मेरे व्हाट्सअप नंबर में कॉन्टेक्ट करना तो मैं भी आपको दे दूँगा। तो ये प्लांट का जो बात कर ले, यूजेज की बात करें तो ये बहुत सारे मेडिसिन में जो इसके रूट से मेडिसिन में यूज होते हैं। तो सबसे पहले मैं आप छोटा सा प्लांट दिखा देता हूँ जो कि मैंने सीड से gro किया था। उसी तरह से आप भी gro कर सकते हो। और जो प्लांट मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ उतना ही छोटा प्लांट मैंने लेकर आया था। तो चलिए आप दिखाते हैं। ये जो प्लांट आप देख पा रहे हो अपने सामने, ये पॉट में लगा हुआ, बेसिकली हंड्रेड रुपीज़ में मैं इतना ही छोटा प्लांट लेकर आया था। और अब मैं तो इनसे ढेर सारे प्लांट बना सकता हूँ। देख सकते हो इस छोटे से प्लांट में भी फ्लावरिंग और जो सीड बनना तैयार हो चुका है। तो अगर आप कोई लेना चाहते हो तो मुझे व्हाट्सएप में कॉन्टेक्ट करें, मैं सस्ते में ही दे दूँगा, सिक्सटी रुपीज़ में ही ये प्लांट दे दूँगा। अब तो व्हाट्सएप में कांटेक्ट कर सकते हो। तो सिंपली इसी तरह से मैं सीड को gro करना बताऊंगा। तो इसके यूजेस की बात करें तो ये मेडिसिनल यूज में लिया जाता है। इसके जो रूट होते हैं उससे बहुत सारे मेडिसिन बता बनाए जाते हैं, जैसे कि जिसे ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम होती है या मेंटल हेल्थ की प्रॉब्लम होती है उनके लिए बनाया जाता है, या बहुत सारे लोगों को जैसे कि नींदरा की नींद की प्रॉब्लम होती है, स्लीपिंग जिसे इंसोमनिया भी कहा जाता है, उसकी प्रॉब्लम होती है तो उसके लिए भी बनाया जाता है। तो ज़रूर इसके इस्तेमाल करने से पहले आप आयुर्वेदिक एक्सपर्ट, आयुर्वेद की एक्सपर्ट ज़रूर ले, जो कि एक्सपर्ट हो उनकी सलाह ज़रूर ले, तभी आप इस्तेमाल करें, ऐसे इस्तेमाल नहीं करना। ये जो आप ब्लैक ब्लैक सीड देख पा रहे हो, इसी ब्लैक ब्लैक सीड को ही सीड जो है उसे ही gro करेंगे तभी gro होगा। रेड वाले को मत gro करना क्योंकि वो पूरी तरह से मैच्योर नहीं हुए। इस तरह से उसे सीड को मसलेंगे तो ये देख सकते हो उसके अंदर से दो बीज निकलते हैं। एक जो सीड है उसके अंदर से दो बीज निकलते हैं। तो इसे पानी में अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। तो हाथ थोड़े से काले भी हो जाते हैं क्योंकि इससे रंग नि-, निकलता है, उससे हाथ जो है कि हल्के से काले हो जाते हैं। तो आप बाद में आ, कोई भी सोप वगैरह से धो लोगे तो वो आसानी से रिमूव हो जाएंगे। तो इस तरह से फ्रेश वाटर में धो लेना है। धो लेने के बाद जो सीड है उसे अलग कर लेना है। तो मैं यहाँ पर अच्छे से वॉश कर लेता हूँ, जो बाकी के पानी है उसे ड्रेन कर देता हूँ और अच्छे से निकाल कर यहाँ पर देख सकते हो टाइल्स में मैंने सीड को रख दिया है। तो अब इसे लगाते हैं। लगाने के लिए सिंपली मैं इस छोटे से कप का इस्तेमाल कर रहा हूँ और बारिश का टाइम है तो आप कहीं भी कोई भी कप वगैरह में लगा सकते हो, लग जाएंगे आसानी से। तो ये सॉइल मीडिया का इस्तेमाल कर रहा हूँ। सॉइल मीडिया में यहाँ पर कोकोपीट है, सैंड है और नॉर्मल जो गार्डन सॉइल होता है वो है, और थोड़ी सी वर्मी कंपोस्ट है। उन सारों चारों का मिक्सचर मैंने बनाया है और मैं ऑलरेडी बना कर रखता हूँ क्योंकि मैं बारिश के टाइम हो गया या फिर जो मार्च के टाइम होता है उस टाइम मैं बहुत सारे कटिंग और सीडलिंग gro करता हूँ, तो बना कर रखने से आसानी होते हैं। तो मैंने सीड को सारे को स्प्रेड कर देना है, यहाँ पर लगा देना है और अच्छे से लगा देना है मतलब फैला फैला कर देना है। उसके बाद ऊपर से जो पोटिंग मीडिया है, उसे हाफ़ इंच लेयर में आपको भर देनी है। और भरने के बाद आपको दबाना नहीं है, पानी दे दे बस, वो ऑटोमेटिक दब जाएँगे। पानी आपको धीरे धीरे देने है ज़्यादा ज़ोर से नहीं देने हल्के हल्के आप हाथों से पानी दे दें। और पानी देने के बाद, फ़र्स्ट टाइम पानी देने के बाद अभी मानसून का टाइम है तो ज़्यादा आपको पानी नहीं देनी है। और पानी से इसे आप कहीं भी इसे रख सकते हो। बारिश का टाइम है तो ज़्यादा धूप वगैरह भी नहीं होता, कहीं भी इसे रख सकते हो। लेकिन आपको बस बारिश के पानी से बचाना, ज़्यादा पानी पड़ेगा तो सीड जो है कि रोट हो जाएँगे, गल जाएँगे। तो यहाँ पर मैं रख दे रहा हूँ, यहाँ पर ढेर सारे देख सकते हो मेरे रेयर प्लांट और जो भी बारिश के पानी से बचने वाले प्लांट है वो सारे यहाँ पर रखे हुए हैं। मैं प्लांट भी सेल करता हूँ तो मुझे मेरे व्हाट्सअप में जाकर कांटेक्ट कर सकते हो, मेरा कैटलॉग भी देख सकते हो। तो अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर लाइक करना और इसी तरह के प्लांट खरीदना चाहते हो तो ज़रूर कांटेक्ट करना। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, good bye and जय हिंद।